हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? मस्त। चलो अगला फिर से एक क्वेश्चन लेकर के आ गया हूँ, अच्छा सा क्वेश्चन मैथ्स का आपके सामने, जो मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो ये सारे क्वेश्चंस जो भी हैं इनकी सीरीज प्लेलिस्ट आप जरूर चेकआउट करना, चैनल पे जा करके प्लेलिस्ट पर जा करके मैथ्स डाउट क्लियरिंग सीरीज का हर एक एक वीडियो जरूर एक बार एग्जाम से पहले चेकआउट करना। चलो तो ये डाउट क्लियरिंग सेशन है, अगर आप भी यहाँ पर अपना डाउट देना चाहते हैं तो आप WhatsApp ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलो तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। अ नंबर 351, एक कोई नंबर है 351, उसको दो हिस्सों में डिवाइड करना है, मगर वो किस रेशियो में होने चाहिए? टू इज टू सेवन। मतलब अगर यहां पर दो हिस्सा तो यहां पर सात हिस्सा, ऐसे डिवाइड करना है टोटल। मान लो 351 चॉकलेट्स हैं, यस मस्त, 351 चॉकलेट्स आपको मिली। अब ये चॉकलेट्स को दो हिस्सों में बांटना है कि एक के पास अगर दो हिस्सा आया तो दूसरे के पास सात, मतलब अगर अपन नौ हिस्सा करें टोटल चॉकलेट का, नौ हिस्सा करें तो दो हिस्सा एक के पास, सात हिस्सा एक के बाद। तो आपको बोला है find the product of number, वो जो दो हिस्से आएंगे उन दोनों का प्रोडक्ट कितना होगा। चलो तो जल्दी से करते हैं। मान लेते हैं, अब एक बात बताओ कि वो जो नौ टुकड़े किए ना उसमें से जो एक टुकड़ा है वो मान लेते हैं एक्स है, कितना है? एक्स, ठीक है। जो नाइन पार्ट्स अपन ने किए उसमें से एक, एक टुकड़ा जो है वो कितना है? एक्स। तो एक को कितना बांटना है? टू एक्स, और एक को सेवन, एक को दो हिस्सा और एक को सात, तो दो हिस्सा कितना हो जाएगा? टू एक्स, है ना, और दूसरा सेवन एक्स। तो एक हिस्सा हो जाएगा टू एक्स और एक हिस्सा हो जाएगा सेवन एक्स। बात समझ में आई? और ये दोनों मिला के टोटल कितना है? 351। ये जो दो हिस्सा और सात हिस्सा दोनों मिला के जो टोटल नौ हिस्सा हुआ, नौ हिस्सा टोटल किसके बराबर है? 351। तो दोनों के बीच में प्लस इज इक्वल टू 351। अब seven x plus two x कितना हो जाएगा? नाइन एक्स। तो nine x is equal to 351, ठीक है क्या? तो आप इसको जल्दी से डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा? 351 डिवाइडेड बाई 9, ये आ जाएगा आपका 39, ठीक है। जैसे x is equal to 351 upon nine, nine three जा twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, eight आ जाएगा 81 यहाँ पर, नाइन नाइन जा 81। तो x की वैल्यू कितनी आ गई? 39। क्लियर? एक हिस्सा 2x एक हिस्सा 7x, तो दो, दोनों मिला के 9x is equal to 351। तो x की वैल्यू हो गई 351 बाई 9, दैट इज 39, ठीक है। तो x की वैल्यू 39 आई, मतलब एक हिस्सा कितना इंटू टू, 39 इंटू टू 78, कितना 78, एक हिस्सा कितना हो गया 78। तो दूसरा हिस्सा कितना 7 टाइम्स, या एक काम करो 351 में 78 माइनस कर लो, है कि नहीं, 351 में 78 माइनस कर लो तो कितना आ जाएगा आपके पास 273। क्लियर? या मल्टीप्लाई कर लो, इस x को 7 से मल्टीप्लाई कर लो, आपको कितना मिल जाएगा 273।
तो एक हिस्सा आ गया 78, एक हिस्सा आ गया 273। मैं आपको ये बोलूँगा कि अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आया भी ना तो वैल्यूज थोड़ी अच्छी देगा, ताकि उन्होंने बहुत लंबा कैलकुलेशन ना बने, कैलकुलेटर का जरूरत ना पड़े, ठीक है। ये जो भी बच्चे ने डाउट भेजा था, चलो ठीक है, हो सकता है उसने कहीं किसी बुक में देखा होगा, बुक में जनरली ऐसे थोड़ा वैल्यूज दे दिया जाता है, बट डोंट वरी, एग्जाम में आपके पास समय कम है, कम एग्जाम टाइम में करना है, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन इस तरीके से दिया रहेगा कि बहुत आसान। अब इनको मल्टीप्लाई करना है, two seventy three into seventy eight, two seventy three into seventy eight, तो ये आपके आ जाएगा 21294। इसको दोनों को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 21294, C is the correct answer. मतलब सवाल टफ नहीं था, सवाल में कैलकुलेशन थोड़ा सा ज्यादा था, बात समझ में आई। मतलब ये पूरा डिवाइड करना, फिर इस, इस, थ्री फिफ्टी वन में 78 को माइनस करना तो कितना आ जाएगा 273, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करना थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो जनरली आपको इतना लंबा कैलकुलेशन नहीं देगा, ठीक है। AISSEE कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम क्या चाहती है कि आपके अंदर का टैलेंट देखे, आप सोच कितना पाते हो, मेहनत मजदूरी नहीं कराना चाहती, बात समझ में आई। चलो तो इस क्वेश्चन को हो गया, अपन ने क्लियर कर दिया। अपन ने पूरा, मैंने और श्रेय सर ने मिलकर के पूरा आपके लिए कोर्स बनाया है AISSEE class 6 के लिए, जिसमें मैथ्स, जीके, जीएस, आईक्यू, इंग्लिश सब कुछ है, ठीक है। अगर आप इस पूरे कोर्स को चेकआउट करना चाहते हैं, फ्री लेक्चर्स को चेकआउट करना चाहते हैं, तो आप ऐप डाउनलोड करें, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप स्टोर सेक्शन में जाएँ, स्टोर सेक्शन में आपको एक कोर्स मिलेगा all India Sainik school entrance exam class 6 का। इसके अंदर आपको सारी detail, free video lectures, study material, class notes, module सब कुछ मिलेगा, ठीक है। तो अगर आप इसके लिए एनरोल करना चाहते हैं, अगर आपको इंटरेस्टेड लगा, अगर आपको लगता है कि हाँ ये चीज आपके लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड कर रही है, तो आप इसको एनरोल कर सकते हैं इस बटन में क्लिक करके। आपको पेमेंट गेटवे में लेके चल जाएगा, जिसमें आप बहुत सारे तरीके से पेमेंट कर सकते हैं, Google Pay, PhonePe, credit card, debit card, किसी भी चीजों से, ठीक है क्या। चलो तो आज इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए हँसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।